पारस मनी का जिक्र पोरानिक ग्रंतों और लोग कताओं में मिलता है। मनी थी जिसके बल पर हो शक्तिशाली बन गया था। मनियां कई प्रकार की होती है। बस कोई व्यक्ति उनकी पहचान करना जानता हो। कहानियों के अंदर जिक्र आता है कि कई संत पारस मनी खोच कर लाते थे और अपने भक्तों को दे देते थे। यह मनी हिमालाई के आसपास ही पाई जाती है। हिमालाई के सादू संत ही जानते ही कि पारस मनी को केसे ढूंडा जाए। एसी मान्यता है कि कोवों को इस मनी की पहचान होती है। कि विदनती है कि पारस मनी की तलाश के लिए कोवों के पेरों में लोह के छल्ले डाल देते हैं। कोवा जब पारशमणी के पास जाकर उसे अपने पेरों से चूता है या वह उस पर बैठ जाता है तो वह चल्ले सोने में बदल जाते हैं। बस फिर वे लोग उस कोवे के पीछे लग जाते थे। एसा भी कहा जाता है कि प्राजिन भारती रसायन नाचारे नागारजुन ने पारे को सोने में बदलने की तरकीब विक्सित की थी। उन्होंने ही पारशमणी बनाई थी। पारशमणी पत्थर है या रसायनिक रचना इसे लेकर भी अलग-अलग राय है। हाला कि जारकंड के गिरड़ी इलाके के पारशनात जंगल में आज भी लोग पारशमणी की खोज करते रहते हैं। तो यह थी पारशमणी के बारे में रोचक जानकारी ऐसी ही रोचक जानकारी के लिए देखते रहिए व्यब दुनिया।